नमस्कार, तो आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे कि जो सीटेट का पब्लिक नोटिस जारी हुआ है इसमें क्या बात कही गई है। इसमें बोला गया है कि जो सिक्सटीन एडिशन है, जो सीटेट एग्जामिनेशन जो सीबीटी मोड में होते हैं, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो होते हैं, वो उस मोड में कंडक्ट होंगे। और जो डेट है, यानी जो 2022 में जो दिसंबर में पेपर कंडक्ट होने वाला है, उसकी डेट एग्जैक्टली अभी मेंशन नहीं करी गई है। इसमें कहा गया है कि जो एग्जैक्ट डेट है वो आपके एडमिट कार्ड पर मेंशन की जाएगी। तो अभी इसका नोटिफिकेशन नहीं आया है। और इसमें आगे क्या बोला गया है कि जो टेस्ट है वो ट्वेंटी लैंग्वेजेस में कंडक्ट किया जाएगा पूरे देश भर में। और इसके बारे में जो डिटेल जानकारी है, जिसमें आपका सिलेबस, लैंग्वेजेस, एलिजिबिलिटी यानी योग्यता क्या रहेगी, एग्जामिनेशन फ़ीस, एग्जामिनेशन सिटीज़ कौन-कौन से रहेंगे और जो भी इम्पोर्टेंट डेट्स होंगी वो आपको सीटेट की वेबसाइट पर बहुत जल्दी अवेलेबल हो जाएंगी। तो वहाँ से आप ज़रूर उसको पढ़ें और पढ़ने के बाद में फिर फॉर्म फिल करें। तो यहाँ पे केवल एक पब्लिक नोटिस है, इसका मतलब कंफर्म हो चुका है कि पेपर जो है वो सीटेट का दिसंबर में कंडक्ट होगा ही होगा। तो आप लोग अपनी तैयारी सही तरीके से स्टार्ट कर दें, अच्छी तरीके से, क्योंकि पेपर जो सीटेट का होता है ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं होता है। तो आपको पेडागॉजी पे ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि सीटेट में खासकर प्रत्येक विषय की जो पेडागॉजी आती है फिफ्टीन मार्क्स की, उस पर अगर आपने कमांड कर लिया तो फिर आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे। और बाकी ईवीएस का, मैं ईवीएस के कम से कम जो है दो तीन वीडियोस मैराथन क्लासेस में अपलोड कर दूंगा और वो सफिशिएंट रहेंगे अगर आप लोगों ने उसको देख लिया तो। मैं कोशिश करूँगा कि पूरी एक लॉन्ग वीडियो मैं अपलोड कर दूं, एक ही वीडियो। अगर ऐसा नहीं हो पाएगा तो फिर मैं उसको शॉर्ट करके, लेकिन फिर भी वीडियोस की कम से कम लेंथ एक घंटे से ऊपर रहेगी, अपलोड कर दूंगा ईवीएस की। अगर आपने उतना देख लिया तो आपका जो सीटेट में जो ईवीएस वाला पार्ट है वो पूरा कवर हो जाएगा। और बाकी मैं कोशिश करूँगा और चाइल्ड डेवलपमेंट के बारे में ऐसे मैराथन क्लासेस को अपलोड करने की। तो आप आगे इसमें अगर देखें तो इसमें जो फ़ीस के बारे में लिखा गया है कि कैटेगरी कौन-कौन सी, जनरल ओबीसी सबको पता है एक हज़ार सिंगल पेपर के लिए और बारह सौ दोनों पेपर्स के लिए। और एससी एसटी और जो डिफरेंशियली एबल्ड पर्सनस होते हैं उनका पाँच सौ और छः सौ रहेगा। तो इस तरीके से, और बिल्कुल ऐसा सेम इन्फॉर्मेशन हिंदी में भी इस बार दिया गया है। तो जो हिंदी वाले विद्यार्थी हैं वो इसको पढ़ सकते हैं और आप लोग वेबसाइट को चेक करते रहें और अपनी तैयारी शार्प करते रहें। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।